आज का हमारा टॉपिक होने वाला है कि हम किसी अननोन बंदी को पहली चैट में कैसे impress कर सकते हैं और उसको कैसे फ्लर्ट कर सकते हैं। तो आज का टॉपिक हमारा यही होने वाला है, तो बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबाकर ऑल पर प्रेस कर दीजिए ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर पहली चैट कैसे करनी चाहिए, ये देखो मैंने इसको मैसेज किया था हेलो, तो इसने रिप्लाई नहीं दिया। बहुत कम बंदी होती हैं जो पहले मैसेज का रिप्लाई दे देती हैं, और कुछ बंदी ऐसी होती है कि उनको तुम दस मैसेज कर लो या बीस मैसेज कर लो वो सीन ही नहीं करती, सीन कर भी लेती हैं तो रिप्लाई नहीं देती। जिनको रिप्लाई देना होता है वो एक दो मैसेज में ही दे देती हैं, ठीक है। अगर कोई बंदी तुम्हारे मैसेज का रिप्लाई नहीं देती उसको दो चार मैसेज करो, उसके बाद सीन करके उसने रिप्लाई नहीं किया दिया या मतलब सीन ही नहीं किया तो उसको ब्लॉक मारो या अनफ्रेंड करो। ज़्यादा भाव मत दो, जितना भाव तुम दोगे उसको उतना उसका भाव बढ़ेगा, ठीक है। तो जैसे मैंने इसको मैसेज किया हेलो, तो इसने रिप्लाई नहीं दिया, सीन तो कर लिया था रिप्लाई नहीं दिया। मैंने कहा कोई है इधर, तो इसने ये वाला मैसेज सेंड किया इमोजी वाला, इसने कहा येस। मैंने कहा कैसी हो मोहतरमा, तो इसने कहा अच्छी हूँ। तो यहाँ बहुत कम लड़कियाँ होती हैं जो ये बोलती हैं कि आप कैसे हो, ज़्यादातर यही बोलती हैं, मतलब लापरवाही से जवाब देती हैं। तो यहाँ पर जब इसने कहा अच्छी हूँ, अब आपके सामने कोई टॉपिक नहीं बचे बचेगा, मतलब या आप ये पूछोगे कि कहाँ से हो क्या करते हो, उसके बाद कोई टॉपिक नहीं बचेगा। लेकिन आपको टॉपिक किस तरह से निकालना है। जब इसने कहा मुझसे कि मैं अच्छी हूँ, तो मैंने कहा I know, तभी तो रिप्लाई दिया तुमने, और मुस्कुराने लगा। तो इसने कहा मतलब, मैंने कहा मतलब आप अच्छी हो तभी तो मेरा रिप्लाई दिया, वरना कुछ लड़कियां ये वहम पाले रखती हैं कि वो हीरोइन दिखती हैं, और वो हीरोइन दिखती भी हैं, लेकिन बर्फ़ी मूवी की प्रियंका चोपड़ा दिखती हैं, और हंसने लगा। तो ये बात सुनकर ये हंसने लगी। इसने कहा ऐसा नहीं है, किसी को ऐसा नहीं बोलते। मैंने कहा नहीं आप ही बताओ, जब अकाउंट बनाया है एफ बी पर तो आपको लड़कों की रिक्वेस्ट भी आएंगी ही और फिर मैसेजेस भी आएंगे, तुम्हें लड़कों से प्रॉब्लम है या बात ही नहीं करनी तो रिक्वेस्ट ही एक्सेप्ट मत करो, और ये वाला इमोजी सेंड किया। तो इसने कहा ऐसी बात नहीं है यार, लड़के दो बात करते ही जी एफ बनाने के सपने देखने लगते हैं, इसलिए लड़कियां रिप्लाई नहीं देती। तो मैंने कहा लेकिन पांचों उंगली बराबर नहीं होती ना, अगर कोई लड़का लिमिट क्रॉस कर रहा है तो उसे ब्लॉक कर दो। तो इसने ये वाला इमोजी सेंड किया। इसने कहा हाँ लेकिन पहले थोड़ी पता चलता है कि किस लड़के के मन में क्या चल रहा है। तो मैंने कहा लेकिन मेरा मानना है प्यार से बेहतर दोस्ती होती है, क्योंकि दोस्ती ऐसी चीज़ है जो कभी ख़त्म नहीं होती, और दोस्त रूठ भी जाए तो वो ज़्यादा देर तक नाराज़ नहीं रहता, लेकिन प्यार एक दफ़ा रूठ जाए तो उसमें फ़र्क आ जाता है और पहले जैसी बात नहीं रहती। तो यहाँ मैं तुमको एक बात बता दूँ, अगर तुम किसी Anjaan Ladki se baat कर रहे हो तो पहले उसके दिल में दोस्ती के लिए जगह बनाओ, ऐसा नहीं डायरेक्टली उसको फ्लर्ट करने लगो या impress करने की कोशिश करने लगो। हाँ impress करो, लेकिन impress करने का तरीका ये होना चाहिए जैसे मैं इससे पहले दोस्ती की जगह बना रहा हूँ इसके दिल में। तो ऐसी ऐसी बातें करके लड़की impress होती है। तो ऐसा तो है नहीं कि किसी लड़की को तुम मैसेज करोगे और वो डायरेक्टली तुम्हारी गर्लफ्रेंड बन जाएगी। पहले उसको दोस्त बनाओ, उसके दिल में अपने लिए प्यार जगाओ, उसके बाद वो गर्लफ्रेंड बनेगी। इसके लिए कुछ टाइम लग जाता है, पंद्रह दिन, बीस दिन, एक महीना, और किसी किसी लड़की के लिए डेढ़ या दो महीना भी लग जाता है। तो यहाँ पर अगर तुम्हारे पास पेशेंस है तो रख लो, नहीं तो तुम्हारी गर्लफ्रेंड तो दूर की बात, कोई तुम्हारी दोस्त भी नहीं बनेगी। तो जब मैंने इससे ये सब दोस्ती वाली बात बोली तो इसने कहा राइट, आपकी सोच बिल्कुल सही है, मैं भी दोस्ती में ही बिलीव करती हूँ। मैंने कहा हाँ, अच्छा आप कहाँ से हो? तो यहाँ पर वो मेरे शुरू में लापरवाही से रिप्लाई दे रही थी, तो पहले मैंने इसको इंटरेस्टिंग बात करके अपनी तरफ अट्रैक्ट किया। उसके बाद मैंने इससे पूछा कि आप कहाँ से हो, तो इसने यहाँ पर देख सकते हैं बता दिया। इसने कहा नोएडा से। आप? मैंने कहा मैं दिल्ली से। आप तो पड़ोसी ही हो। तो कहने लगी हाँ जी। तो मैंने पूछा आप दिल्ली आए हो कभी? तो ये वाला इमोजी इसने सेंड किया। इसने कहा पाकिस्तान में थोड़ी है दिल्ली, आती रहती हूँ मैं, इस संडे भी गई थी, हमारे मामा रहते हैं वहाँ। तो ये बात सुनकर मुझे बहुत हंसी आने लगी, मैं हंसने लगा। मैंने कहा सॉरी। तो मैंने पूछा अच्छा कौन सी जगह रहते हैं आपके मामू? तो कहने लगी गोंडा। मैंने कहा ओ चलो अब कभी आओ तो हमसे भी मिलना। तो कहने लगी देखते हैं, और मुस्कुराने लगी। मैंने कहा देखना क्या है, ज़्यादा बुरा नहीं दिखता मैं, और हंसने लगा। मैं इससे मजाक कर रहा था तो ये सीरियस समझने लगी। इनने कहा अरे पागल ये नहीं बोल रही, और ये वाला इमोजी सेंड किया। मैंने कहा अरे मजाक कर रहा हूँ। तो कहने लगी हप। मैंने कहा आप बहुत स्वीट हो यार। तो इसने कहा अच्छा जी। मैंने कहा हाँ जी, क्या करते हो आप? तो इसने कहा मैं कुछ नहीं। तो मैंने ये वाला इमोजी इसको सेंड किया। मैंने कहा स्टडी नहीं करती? तो इसने कहा ना। मैंने कहा वाई? तो इसने कहा ऐसे ही। मैंने कहा कितना पढ़ी हो? इसने कहा ग्यारहवीं में फ़ेल हो गई, फिर मेरा मन नहीं किया पढ़ने का। मैंने कहा ओ कोई बात नहीं, होता है, ज़िंदगी है, अगर सब पास हुए तो फेल कौन होगा। मुस्कुराने लगी, कहने लगी हाँ लेकिन घर वाले नहीं समझते इस बात को। मैंने कहा कोई बात नहीं यार, बस उनकी उम्मीद रहती है हमसे बहुत, इसलिए वो नाराज़ हो जाते हैं। अगर वो फेल होने पर भी गुस्सा नहीं करेंगे, हम पढ़ाई में भी ध्यान नहीं देंगे, इसलिए वो डांटते हैं। तो कहने लगी हाँ ये भी है, आपकी एज कितनी है? मैंने कहा इक्कीस। क्यों? कहने लगी नॉलेज तो बहुत है आपको, लगते नहीं इक्कीस के। मुस्कुराने लगी। तो यहाँ पर मैं हंसने लगा। मैंने कहा हम लड़के हैं, कम उम्र में ही ज़िंदगी हमें बहुत कुछ सिखा देती है। कहने लगी अच्छा जी। मैंने कहा जी आपकी एज कितनी है? कहने लगी उन्नीस। मैंने कहा अच्छा, लेकिन तुमसे बात करके बहुत अच्छा लगा मुझे, और ये वाला इमोजी सेंड किया। इसने कहा thanks, मुझे भी। देखो मैं तुम्हें बता दूं, लड़कियां इस तरह के बंदे पसंद करती हैं। एक तो वो बोरिंग नहीं होना चाहिए, एक नॉलेजेबल होना चाहिए। जिसको नॉलेज ज़्यादा होती है ना, उसमें भी बहुत ज़्यादा लड़कियां इंटरेस्ट लेती हैं। और आज के टाइम में देखो ये थोड़ी बुरा मानने वाली बात है, लेकिन लड़कियाँ उस लड़के को ज़्यादा पसंद करती हैं जो मतलब एक कामयाब लड़का रहता है, जिसकी अच्छी जॉब हो, पढ़ा लिखा हो, इस तरह से, और देखने में भी स्मार्ट हो, हैंडसम हो। तो इस तरह के बंदों को ज़्यादा लड़कियाँ पसंद करती हैं। अगर इनमें से तुम्हारे पास एक भी चीज़ नहीं है, ना तो आपके पास नॉलेज है, ना आप इंटरेस्टिंग बंदे हो, और मतलब आप ज़्यादा पढ़े लिखे भी नहीं हो, तो तुमसे कोई लड़की बात करना बिल्कुल पसंद नहीं करेगी। तो तुम में इनमें से कुछ ना कुछ खूबी होनी चाहिए, या तो आप एक इंटरेस्टिंग बंदे होने चाहिए, या आपके पास अच्छी जॉब होनी चाहिए, मतलब इनमें से कुछ भी। और ऐसा नहीं है कि अगर तुम कोशिश नहीं करोगे तो तुमसे नहीं होगा, कोशिश करोगे तो सब चीज़ आसान हो जाती है। एक दफ़ा ट्राई करके देखो, कोशिश करके देखो, कामयाब बनो, अच्छे बंदे बनो, तो लड़की तुम्हारे पीछे खुद आएगी। तो यहाँ पर मैंने इससे इतनी ही बात की थी। अगर आप चाहते हो आगे भी बात करूँ और आगे किसी टॉपिक पर वीडियो बनवानी हो इससे अलग तरह की, या किसी भी टॉपिक पर वीडियो बनवानी हो तो आप कमेंट में बता सकते हैं। तो I hope video आपके समझ में आ गई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो पर अपना एक प्यारा सा लाइक ज़रूर देना। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलता हूँ अगली वीडियो में।